अब इस चर्चा में सर्वप्रथम भाग लेंगी आदरणीय सदस्य श्रीमती Asha Kumari जी।
अध्यक्ष महोदय, आपने वित्तीय वर्ष 2020-21 के बजट अनुमान प्रस्तुत जो मुख्यमंत्री महोदय ने 6 मार्च को किए, उसकी चर्चा में भाग लेने के लिए मुझे समय दिया, आपका धन्यवाद। अध्यक्ष महोदय, मुकेश अग्निहोत्री जी ने जो बहुत सारी बातें थीं वो रख दी हैं आंकड़ों को लेकर के, मैं उनको रिपीट नहीं करना चाहूँगी क्योंकि आपके पास समय भी सीमित है। ये अभिभाषण जो है, भाषण जो है, जो मुख्यमंत्री जी ने दिया है, ये जो इस साल 50 साल हिमाचल प्रदेश के स्टेटहुड को हुए हैं उसको लेके चालू होता है। अध्यक्ष महोदय, मैं इस पे थोड़ा सा चर्चा करना चाहूँगी कि ये सफ़र जो है स्टेटहुड का, ये चालू हुआ जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। हिमाचल प्रदेश पहले, जो ओल्ड himachal हम जिसको कहते हैं, पहले वो एक चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस बना। उसके बाद जब 15 अप्रैल 1948 को सी पार्ट स्टेट बना, फिर आदरणीय रामलाल जी जहाँ से आते हैं और सुभाष जी भी आते हैं, बिलासपुर आखिरी रूल, रूल्ड स्टेट जो था, जहाँ रूलर था, तो वो 1 जुलाई 1954 को बिलासपुर भी जो है वो ओल्ड himachal में मर्ज हो गया। उसके बाद रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन बनी, उसमें ये फैसला करना था कि ये जो छोटे सीप स्टेट्स हैं इनके साथ क्या किया जाए। जो, जो मेजॉरिटी मेंबर्स थे उन्होंने रिपोर्ट दी कि इसको पंजाब में मर्ज कर देना चाहिए, मगर एक minority member justice Fazal Ali, उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी कि नहीं, himachal को इंडिपेंडेंट रखना चाहिए, इसको पंजाब के साथ, इसका कल्चर अलग है, इसका अपना एक अस्तित्व है, इसको ख़त्म नहीं करना चाहिए। और पण्डित जवाहर लाल नेहरु ने उस माइनॉरिटी रिपोर्ट को एक्सेप्ट करके हिमाचल प्रदेश को एज यूनियन टेरिटरी जो है वो कायम किया। उसके बाद पहली नवंबर 1966 को पंजाब का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ। पंजाब के रीऑर्गेनाइजेशन में जो पहाड़ी क्षेत्र थे वो हमारे में आए, राकेश पठानिया जी वगैरह सब हमारे साथ आज इसीलिए यहाँ मौजूद हैं, मुकेश जी भी, मुकेश जी भी, मुकेश जी भी, ये सब आए, पहाड़ी इलाके सारे आए, और आप भी अध्यक्ष महोदय, आपका इलाका भी आया, लाहौल भी आया, कुल्लू भी आया, ये सारे इलाके आए और जो वर्तमान स्वरूप है हिमाचल प्रदेश का ये अस्तित्व में आया।
पहाड़ी इलाके सारे।
मगर उस वक्त हमें यूनियन टेरिटरी का दर्जा हासिल था। उसके बाद 19 दिसंबर 1970 हिमाचल के लिए बहुत ऐतिहासिक दिन था पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट में the Himachal Pradesh state of Himachal Pradesh act को पारित किया गया। और अध्यक्ष महोदय, ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि उस एक्ट में जब वो बिल पारित हुआ, पा, पे चर्चा हो रही थी, एक मान्य सदस्य जो यहाँ अभी भी सदस्य हैं, उस वक्त युवा सांसद हुआ करते थे, उन्होंने उस चर्चा में भाग लिया जो कि बाद में हिमाचल के छह बार मुख्यमंत्री बने। और हिमाचल प्रदेश को उस वक्त 48 सीट्स दी जा रही थी विधानसभा की, इन्होंने लड़ाई लड़ी और रात के दो बजे ये एक्ट पारित हुआ है। रात के दो बजे पार्लियामेंट में पास हुआ और इन्होंने, इनका अमेंडमेंट था, इनका अमेंडमेंट शायद सत्तर सीटों का था, मगर 68 सीट्स जो है हिमाचल प्रदेश के लिए जो मानी गई, आज जो वर्तमान स्वरूप है वो Himachal Pradesh reorganisation act, Himachal Pradesh state act जो बना, उसमें राजा वीरभद्र सिंह जी का बहुत बड़ा योगदान है, डॉक्टर यशवंतराव परमार का बहुत बड़ा योगदान है। और 25 जनवरी 1971 को रिज के मैदान में बर्फ पड़ रही थी, पड़ती बर्फ में इंदिरा गांधी जी आई और उन्होंने पूर्ण राज्य का हमें दर्जा दिया। डॉक्टर यशवंतराव परमार वहाँ थे, वीरभद्र सिंह जी वहाँ थे, ठाकुर रामलाल जी वहाँ थे। और ये सब लोग जो हैं, इनकी वजह से आज हमारा प्रदेश जो है अपने इस अस्तित्व में आया। और फिर मैं कहना नहीं चाहती कि उस वक्त एक पार्टी थी जो कहती थी स्टेटहुड मारो ठुड, पर बार बार याद दिलाना पड़ता है इस हिमाचल प्रदेश को अस्तित्व में लाने के लिए, इसको स्टेटहुड दिलाने के लिए पूरा श्रेय जो है कांग्रेस पार्टी, इंदिरा जी, जवाहरलाल नेहरू, यशवंतराव परमार, वीरभद्र सिंह को जाता है। आपको का इसमें कोई भी जो योगदान नहीं है।